अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। तो आज के व्लॉग को मैं सुबह के टाइम स्टार्ट कर रही हूँ। और आज ब्रेकफास्ट में हम लोग ब्रेड बटर खाने वाले हैं, क्योंकि आज घर पे ना ही अब्बू हैं और ना ही अम्मी हैं, तो इसलिए हम लोगों ने सोचा कि ब्रेड बटर ही खा लेते हैं और ये बहुत एफर्टलेस भी है।
हाँ क्योंकि आज बटर भी नानी के घर से आ गया था।
<laughs> अगर आपने प्रीवियस व्लॉग देखा होगा तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। प्रीवियस व्लॉग में मैंने आप लोगों से एक और बात कही थी कि फ़्लिपकार्ट से कुछ पार्सल आया है, तो ये रहा वो पार्सल, मैं आप लोगों के साथ अनबॉक्स करती हूँ। फ़्लिपकार्ट से मैंने जितने भी पार्सल मंगवाए हैं उनकी पैकेजिंग से मैं कभी भी डिसअपॉइंट नहीं हुई, पर इस बार की पैकेजिंग मुझे कुछ ख़ास नहीं लगी। वैसे मैंने ये वाव स्किन साइंस की तरफ से हैंड एंड नेल क्रीम मंगाया था। इसके बहुत सारे वेरिएंट आते हैं, पर मैंने ये coconut oil plus tucumã butter वाला मंगाया था। मैंने इसे पहले ही खोल के देख लिया था और इसकी फ्रेगरेंस इस बहुत बहुत अच्छी है इसकी फ्रेगरेंस। वैसे इसकी प्राइस थ्री फोर्टी नाइन है, पर मैंने इसे सेल में मंगाया था। आपको ये फिफ्टी एम एल मिल जाता है। अच्छा ये देखिए, मैं यहाँ पे mango kulfi बना रही हूँ। एक बार मैं जब शादी में गई थी तो मैंने इसे ट्राई किया था, पर मुझे उस टाइम कुछ ये ख़ास पसंद नहीं आया था क्योंकि कुछ ज़्यादा ही फ्रोज़न था, तो इसलिए इसका टेस्ट नहीं आ पा रहा था। और इंसिडेंटली घर पे बहुत सारे मैंगोज़ भी थे, तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आज mango kulfi ट्राई करती हूँ। तो चलिए मैं आप लोगों के साथ भी इसकी रेसिपी शेयर करती हूँ। ये बहुत इजी था। आपको पहले एक मैंगो लेना है और उसके ऊपर के पार्ट को कट कर लेना है और फिर हमें उसके अंदर के सीड और पल्प को निकाल लेना है और फिर हम यहाँ पे कुल्फ़ी बनाएंगे। सबसे पहले हमें मिल्क लेना है और उसमें हम शुगर ऐड कर देंगे। आप अपने मैंगो के हिसाब से ऐड कर सकते हैं वो कितना मीठा है। और फिर हम इसमें मिल्क पाउडर ऐड करेंगे two tablespoon, then cardamom powder, और फिर आप चाहें तो इसमें सैफ़रन स्ट्रैंड्स ऐड कर सकते हैं। और फिर हम इसे पका लेंगे और इसे हाफ़ क्वांटिटी कर देना है, जितना आपने लिया था उसका हाफ़। और फिर हम इसे मैंगोज़ में फिल कर देंगे और इसे हमें फ्रीज़ कर लेना है। फिर मैंने इसे ओवरनाइट फ्रीज़ कर लिया था और फिर आपको इसे पील करके कट कर लेना है और ये हमारी मज़ेदार सी mango kulfi तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़े की बनती है और बहुत इजी रेसिपी है इसकी। ये देखिए, ये है एलेक्स का दवा। चार पाँच दिनों से ये कुछ खा नहीं रहा था, तो इसलिए भाई ने ये दवा लेकर आया था।
और ये इतना बदमाशी करता है दवा पीते वक्त, बिल्कुल भी नहीं पीता है ये। और फिर भी हमें इस दवा से कुछ अच्छा रिज़ल्ट मिल नहीं रहा, ये वैसा का वैसे ही है, कुछ खाता नहीं है, थोड़ा बहुत ही खाता है। और यहाँ पे हम लोग एलेक्स के साथ मस्ती कर रहे थे। मैंने बचपन में एक स्टोरी देखी थी द मून रैबिट, मुझे उसी की याद आ गई। ये देखें डिनर का टाइम हो रहा था और आज मम्मा की तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तो हमने अब्बू को बोला कि आप बाहर से ही आज डिनर ले आएँ। फिर अब्बू और भाई डिनर लेने चले गए थे। उन्होंने इतनी सारी चीज़ें ले आई थी कि हम खा ही नहीं पाए, फिर हमें उन्हें फ्रिज में रखना पड़ गया था।
हमें तो भारत बिरयानी की बिरयानी बहुत पसंद है।
हाँ मुझे भी। और उन्हें आने में तकरीबन एक घंटा लग गया था, पता नहीं क्यों वहाँ पे बहुत रस होता है।
हाँ उनके खाने भी तो बड़े मज़े के होते हैं।
हाँ शायद इसलिए वहाँ पे बहुत रस होता है।
अब्बू ने हमारे लिए चिकन ले लिया था क्योंकि हमें मटन से ज़्यादा चिकन पसंद है।
और भारत बिरयानी की बिरयानी तो मस्ट है।
वो।
तो ये था मेरा आज का व्लॉग। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये आज का व्लॉग पसंद आया होगा। If you do, don't forget to like, share and subscribe. Till then, Allah Hafiz.